आज हम इस वीडियो में बाते करेंगे Tax Saviung Mutual Fund के बारे में गाइस, Tax Saviung Mutual Fund होता क्या है? गैस, ऐसे Mutual Fund जिसमें हमें Tax Benefit मिलता है, Section 80C के तःत income tax में 5.5 रुपया तक का, जिसमें Tax Benefit मिलता है, उसे हम Tax Saviung Mutual Fund कहते हैं गैस आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सा मुचल फंड में इंवेस्टमन करना चाहिए थे मुचल फंड में तीन साल का लॉकिंग पिरियर होता है चलिए बाते करते हैं कौन-कौन से बेस्ट किन अगर हम बाते करते हैं तो पहला को टेक्स प्लाण डैर्रेक्ट प्लाण की अंगल बाते करते हैं हम यहां पर देख रहे हैं जर से यह फंड है से लॉंच हो था उस समय से 19.65% का इसे ग्रोफ दिखाया है इसमें बहुत सार इसे मुचल फंड भी है जो बहुत पुराने नहीं है तो इसे मुचल फंड में हम इन्वेस्टमेंट करेंगे हो सकता है कि वो नए मुचल फंड हो औ आप इसे पाइस साल के लिए पर चार साल के लिए इसे मुचल फंड इसे ग्रोफ देते हैं चलिए अब दूसरा नमबर के कौई सा मुचल फंड है इसके बारे हम बाते करते हैं डेटेल में हम एक चीज़ और बताऊंगा इसमें प्राव पराकी आर्टेक्स से बार मुचल 24 पर विए आप सूच रहे होंगे यह जादा रिटन है यह पहला नमर पर पर क्यो नहीं आ रहा है पहला नमर पर यह कारण है कि यह पांच साल से कम एज हुआ है गाइस मुचल फंड को इस इस लिए हम पहले नमर पर नहीं रख सके हैं भले हिं ग्रोश मैं दूसरा नमर पर सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर इसे जब से लॉंच हुआ है और अगर हम 5 सार के बाते करते हैं तो यहां से जब से लॉंच हुआ है इस तरह से बहुत सारे से मुचल फंड है आपको तीन साल का लॉकिंग प्रियड है आप किसी में भी इंवेश्ट्रिक करते हैं आपने पैसे को तीन साल तक अपने पैसे को छूब भी नहीं सकते हैं निकालने के बात दूर है आप देखें भी इंवेश्ट्रिक करना चाहते हैं चार सालों के लिए या पांच सालों के लिए तो आप ऐसे इसमें इंवेश्ट्मेंट कर सकते हैं या फिर तीन साल के बाद आप अपने पैसे को रिडीम करना चाहते हैं तो आप इस ट्रेक्शन मुचल फंड में इंवेस्मेंट कर सकते हैं अगर आप इसे टेक्स नहीं करता है तो आप इसे मुचल फंड में इंवेस्मेंट करें आपके लिए बेस्ट होगा ठीक है अगर आप देखेंगे अगर आप कमेंट करेंगों तो में आप पसी यह से डाल दूँगा तो आप आप देखेंगे तो आप 25 ए 26 पर रिटर्ण इसे डिखाता है तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि टेक्सरी रूर्फ पंड में इंवेस्ट में से बाच जायगा गाइस 10 परसंट का सबचेगा अगर 10 परसंट का टेक्स मतलब कहा जाए तो एक परसंट ग्रोथ अगर हमारा इससे अगर ज्यादा मिल गया सब्सक्राइब करते हैं यहां पर लॉंग टर्म के लिए करते हैं तो सपोस्थ एक पर सकतर परसंट का है से रिटर मिलता है यह फ्यूसर की नहीं यह पा अगर आप यहां पर इंवेश्टमेंट करते हैं आपको यहां पर इंवेश्टमेंट करते हैं आपको यहां पर इंवेश्टमेंट करते हैं अगर हमारा वहां पर गया से 20.5 परसंट का रिटर्न देता है सिर्फ एक परसंट हमें रिटर्न जाना मिलता है इससे तो वहां पर अगर इंवेट्मेंट करना है तो हमें 25-30 रुपय का जादा प्रॉफित होता है तो हम यहां पर देखेंगे तो 10 रुपय और 25-30 रुपय का इक्स्ट्रा इसे प्रॉफित होता है अगर आप एक कन्विड़ियं लागता है। ऑग इसी कुस्टा करcn पर भाइग कर सकतेiva तो बेंच्ट्रा थाहिए हैं सब्सक्राइट करते तो अच्छा प्रॉफित होगा प्लान डाब बहुत प्लान ही है एक ऐसा जो कि अच्छा रिटरन दे रहा है बाटी आप तेख रहा है 12 और 11 पर संथे का रिटरन ऐसे दे रहा है तो इस तरह से आप इंवेस्टमेंट कर अपने पैसे के ग्रोथ को कम कर रहे हैं अगर आपने पैसे को ज्यादा ग्रोथ करता ह करें और मेरा वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें जरूर दबाएता है कि हर नाटिफिशन आपको मिलता है रहा है थैंक्यू धन्यवाद